Hello friends, welcome to PCS champions. Friends, यह Bihar SSC CGL EXAMINATION 2022 यानी सचिवालय सहायक भर्ती से संबंधित प्रैक्टिस सेट सीरीज है। इसमें हम लोग स्पार्क पब्लिकेशन का वॉल्यूम टू प्रैक्टिस वर्कबुक का डिस्कशन करेंगे, जिसमें टोटल 75 जीके जीएस और करंट अफेयर्स क्वेश्चन शामिल है। और यह सेट छः है। अगर अभी तक आपने सेट वन से पाँच तक नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाकर उसे देख लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्न में से कौन सा संक्षिप्त रूप आर ई पी का आर ई पी का विस्तारित रूप है जो भारत के संविधान के पाठ में उपयोग किया जाता है? तो इसमें से रिपील्ड या आर ई पी का विस्तारित रूप है जो भारत के संविधान के पाठ में उपयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रिपील्ड। और इस रिपील्ड का अर्थ होता है किसी कानून को औपचारिक रूप से रद्द करना। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वर्ष में बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया था? तो बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम यह 1960 ईस्वी में पारित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1960 ईस्वी। और 1 मई 1960 ईस्वी को ही बम्बई, महाराष्ट्र और गुजरात राज्य का स्थापना हुआ था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, पाणिनि ने निम्न में से कौन सी प्रसिद्ध पुस्तक लिखी थी? तो पाणिनि ने अष्टाध्यायी नामक पुस्तक लिखी थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अष्टाध्यायी। वहीं बात करें पाणिनि की, तो इनका जन्म तत्कालीन उत्तर पश्चिम भारत के गंधार में हुआ था, इसे ध्यान में रखिएगा। और अष्टाध्यायी पुस्तक में इसमें आठ अध्याय और चार हजार लगभग सूत्र है इसमें। नेक्स्ट है, निम्न में से किस सिख गुरु ने तरन तारण साहिब की स्थापना की थी? तो तरन तारण साहिब की स्थापना सिख के पांचवें गुरु श्री अर्जुन देव ने की थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Guru Arjan Dev. Next है, भारत में कृषि लागत के संदर्भ में एमएसपी क्या है? तो बात करें एमएसपी की, तो एमएसपी इसका पूरा नाम होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और यह भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य है जो जिस पर सरकार किसानों की फसल खरीदती है। और सर्वप्रथम भारत में 1966 से सड़सठ ईस्वी में गेहूं के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा हुई थी। नेक्स्ट है, कर्नाटक के निम्न में से किस जिले में विरूपाक्ष मंदिर स्थित है? तो विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक राज्य के हम्पी में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Hampi Ballari. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये विरूपाक्ष मंदिर यह द्रविड़ स्थापत्य शैली का उदाहरण है। नेक्स्ट है, कनाडा में पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन निम्न में से किस वर्ष हुआ था? तो पहला राष्ट्र राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कनाडा शहर के हैमिल्टन में 1930 ईस्वी में हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1930। और राष्ट्रमंडल खेल का मुख्यालय लंदन में है। और हाल ही में बाईसवां राष्ट्रमंडल 2022 में यह भी लंदन में ही आयोजित हुआ है, बर्मिंघम लंदन में। नेक्स्ट है, फ्लोट महोत्सव खाली स्थान में मनाए जाने वाला प्रमुख महोत्सव में से एक है। तो फ्लोट महोत्सव मदुरई में मनाए जाने वाला प्रमुख त्योहारों में से एक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मदुरई। नेक्स्ट है, वॉकिंग विद द कॉमरेड्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो वॉकिंग विद द कॉमरेड्स नामक पुस्तक के लेखक अरुंधति रॉय है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अरुंधति रॉय। और अरुंधति रॉय के सन उन्नीस सौ संतानवे में इन्हें the God of small things पुस्तक के लिए बुकर पुरस्कार प्राप्त हुआ था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत में जय हिंद सेतु कहाँ अवस्थित है? तो भारत में जय हिंद सेतु कोलकाता में अवस्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कोलकाता। बात करें जय हिंद सेतु की, तो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सुभाष चंद्र बोस के 125वें जयंती के उपलक्ष्य में कोलकाता के नवनिर्मित माझेरहाट ब्रिज का नाम जय हिंद सेतु रखने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक कौन थे? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक अलेक्जेंडर कनिंघम थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Alexander Cunningham. Next है, हिमालय के निम्न में से कौन सी चोटी नेपाल में स्थित नहीं है? तो इसमें से कामत चोटी यह नेपाल में स्थित नहीं है, बाकी मकालू, माउंट एवरेस्ट, अन्नपूर्णा यह नेपाल में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कामत। कामत चोटी यह उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में तिब्बत की सीमा के निकट स्थित पर्वत है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला है? तो ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली भारतीय महिला तन्वी शाह है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तन्वी शाह। और इन्हें वर्ष 2010 में 2010 में स्लम डॉग मिलियनेयर फिल्म में जय हो गीत के लिए स्पेनिश संस्करण के लिए यह पुरस्कार दिया गया था। प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिगो की खेती करने वालों किसानों के दमन का चित्रण किया गया, की रचना किसने की? तो प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण की रचना दीनबंधु मित्र ने की थी और इसकी रचना अठारह सौ छप्पन ईस्वी में की थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, 1760 ईस्वी का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? तो 1760 ईस्वी का प्रसिद्ध वांडीवास युद्ध अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फ्रांसीसी। और इस युद्ध में अंग्रेजों की जीत हुई थी।
और यह वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच चल रहे सप्तवर्षीय युद्ध का हिस्सा था, इसे भी ध्यान में रखिएगा, सप्तवर्षीय युद्ध का हिस्सा था। नेक्स्ट है, निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया? तो इसमें से भारत परिषद अधिनियम 1909 ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है और इस इस अधिनियम के अंतर्गत मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार तथा पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की स्थापना की गई थी। वहीं बात करें रेगुलेटिंग अधिनियम 1773 की, तो इसके तहत कोलकाता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। और वहीं पिस्ट इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के तहत कंपनी के राजनीतिक एवं व्यापारिक कार्य अलग अलग कर दिए गए थे। और चार्टर अधिनियम 1833 के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को पूरे भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था। नेक्स्ट है, वर्ष 1831 में बुधो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ? तो बुधो भगत के नेतृत्व में 1831 ईस्वी में कोल विद्रोह या सिंहभूम, पलामू, हजारीबाग तथा मानभूम के अन्य क्षेत्रों में हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिंहभूम। नेक्स्ट है, चंपारण में इंडिगो के किसानों की दशा की ओर गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया? तो बिहार के चंपारण में इंडिगो के किसानों की दशा की ओर गांधी जी का ध्यान प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी एवं चंपारण निवासी राजकुमार शुक्ल ने आकर्षित किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा option D Rajkumar Shukla. Next है, प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी गिरिब्रज, राजगिरी या राजगीर था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित थे? तो स्वामी सहजानंद का संबंध बिहार में किसान आंदोलन से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किसान सभा का आयोजन किया था और इसी अवसर पर प्रांतीय किसान सभा की स्थापना भी की थी और इन्हीं के नेतृत्व में अप्रैल 1936 ईस्वी में अखिल भारतीय किसान सभा का भी गठन किया गया था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया? तो इसमें से चंपारण भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चंपारण। और चंपारण आंदोलन अप्रैल 1917 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्न में से किस हड़प्पा नगर में जूते हुए खेतों के निशान मिले हैं?
तो प्राचीन हड़प्पा नगर कालीबंगन में जूते हुए खेतों के निशान मिले हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कालीबंगन। और यह कालीबंगन राजस्थान के गंगानगर जिले में स्थित है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, त्रिरत्न या तीन रत्न जैसी सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? तो त्रि त्रिरत्न या सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया यह जैन धर्म से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जैन धर्म। और त्रिपिटक यह बौद्ध धर्म से संबंधित है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, इनमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की? तो चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कनिष्क। और इसके अध्यक्ष वसुमित्र थे। नेक्स्ट है, निम्न में से किस भारतीय दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो इसमें वैशेषिक दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वैशेषिक। और वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक कनाद थे, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई? तो रक्त और लौह की नीति बलबन ने अपनाई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बलबन। और बलबन ने सिजदा, थाबोस और नौरोज प्रथा की शुरुआत किया था। नेक्स्ट है, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? तो चोल मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चोल। और चोल साम्राज्य के संस्थापक विजयालय थे, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, खनिज और जिले के निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही है? फर्स्ट है लाइमस्टोन, तो यह सही जोड़ा है। माइका भागलपुर यह गलत है। क्वार्ट्ज मधुबनी यह भी गलत है। लेड जिंक गया यह भी गलत है। भागलपुर में कांच, सीसा, चीनी मिट्टी आदि पाया जाता है और वहीं गया में मैग्नीज, सिलीमेनाइट और लिथियम पाया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान पश्चिमी चंपारण जिला में स्थित है, जिसका नाम वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। तो भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप यह होन्शू द्वीप है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होन्शू। और यह दुनिया का सातवां सबसे बड़ा द्वीप है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और जापानी भाषा में होन्शू का अर्थ होता है प्रमुख प्रांत।
नेक्स्ट है, ग्रीनलैंड निम्न में निम्न देशों में से किस देश का भाग है? तो ग्रीनलैंड पर डेनमार्क का अधिकार है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डेनमार्क। और ग्रीनलैंड यह विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश है? तो सबसे अधिक देश वाला महाद्वीप यह अफ्रीका महाद्वीप है, इसमें कुल चौवन देश है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अफ्रीका। और अफ्रीका महादेश ही एकमात्र महादेश है जिससे कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं गुजरती है। वहीं बात करें एशिया की, तो एशिया महाद्वीप में चौवालीस देश है और उत्तरी अमेरिका में उनतीस देश है। और वहीं बात करें यूरोप महादेश की, तो यूरोप में यूरोप में इसमें छियालीस देश है और एक और है ऑस्ट्रेलिया महादेश, तो ऑस्ट्रेलिया में चौदह देश है। नेक्स्ट है, निम्न कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? तो इसमें कर्नाटक में पुलनेज क्षेत्र नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पुलनेज। और पुलनेज यह तमिलनाडु में अवस्थित एक प्रमुख कॉफी उत्पादक क्षेत्र है। और चिकमंगलूर, कूर्ग और बाबा बुदनगिरी की पहाड़ियाँ कर्नाटक राज्य में स्थित है। और भारत में कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन कर्नाटक में ही होता है, जो तिरपन प्रतिशत होता है। नेक्स्ट है, निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? तो अटल टनल यह पूर्वी पंजाल पर्वत श्रेणी को पार करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें अटल टनल की, तो इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन अक्टूबर 2020 ईस्वी को किया है। नेक्स्ट है, विधि का नियम या कानून का अधिराज का मतलब क्या है? विधि का नियम या कानून अधिराज का मतलब सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और भारतीय संविधान में अनुच्छेद चौदह में प्रत्येक नागरिक के लिए एक ही कानून का प्रावधान है। नेक्स्ट है, पंचायती राज संस्थाओं में उनतीस कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो पंचायती राज संस्थाओं को उनतीस विषयों के कार्यों की सूची अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी में दी गई है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, नागरिकता संशोधन कानून कब पारित हुआ? तो नागरिकता संशोधन कानून यह ग्यारह दिसंबर 2019 को पारित हुआ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और यह कानून 10 जनवरी 2020 को लागू हुआ, यानी कि प्रभावी हुआ। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक की शुरुआत चौंसठवां संविधान संशोधन बिल से हुई। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौंसठवां संविधान संशोधन। और यह पंद्रह मई उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को पारित हुआ था। नेक्स्ट है, सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में बिहार से पटना शहर में कौन सी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की? तो सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने पटना शहर में अपनी फैक्ट्री स्थापित की। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, Dutch East India Company. और बिहार में डचों का प्रारंभ में सोरा का व्यापार प्रभुत्व में था, इसे ध्यान में रखिएगा, सोरा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? तो इसमें से स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बात करें विकेंद्रीकरण का तो इसका आशय होता है शासन में स्थानीय लोगों को भागीदार बनाना, अर्थात उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करना। नेक्स्ट है, ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? तो ब्रिटिश काल की बात करें तो इसमें protection of civil rights act 1955 यह संविधान के विकास में ऐतिहासिक नहीं था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। यह यह कानून अस्पृश्यता अधिनियम से संबंधित है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है? तो भारत के संविधान का अनुच्छेद 324 यह भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, किस अरब देश ने पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया है? तो संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई ने पहला अरब देश है जिसने पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और इस संयंत्र का नाम बाराका परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत ने किस शहर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सबसे पहले कोविड नाइन्टीन परीक्षण की सुविधा प्रारंभ की है? तो भारत में सबसे पहले कोविड नाइन्टीन परीक्षण सितंबर 2020 में प्रारंभ हुआ था और इसके तहत दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर विदेश से आने वाले विदेशी यात्रियों को एयरपोर्ट पर ही आरटीपीसीआर टेस्ट की व्यवस्था की गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिल्ली। नेक्स्ट है, राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट को किस वायुसेना स्टेशन पर औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में सम्मिलित किया गया? तो राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट को उनतीस जुलाई उनतीस जुलाई 2020 को अंबाला वायुसेना स्टेशन पर औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में सम्मिलित किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंबाला, और यह हरियाणा राज्य में है।
नेक्स्ट है, भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम है। तो भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम रुद्रम है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रुद्रम। और रुद्रम का निर्माण डीआरडीओ ने किया है। नेक्स्ट है, पीएम कुसुम योजना का उद्देश्य है। तो पीएम कुसुम योजना का उद्देश्य है किसानों की डीजल और किरोसिन पर निर्भरता समाप्त करना तथा पंप सेटों को सौर ऊर्जा से जोड़ना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के सात निश्चयों में से निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो इसमें से बाल कल्याण या बिहार सरकार के सात निश्चयों में शामिल नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें सात निश्चय योजना की तो इसके अंतर्गत सात योज-, सात योजना शामिल है, जो है आर्थिक हल, युवाओं का बल, आरक्षित रोजगार, महिलाओं का अधिकार, हर घर बिजली, हर घर नल का जल, घर तक पक्की गली एवं नालियाँ, शौचालय निर्माण, घर का सम्मान और सातवां है अवसर बढ़े आगे बढ़े। नेक्स्ट है, भारत में खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है? तो भारत में खाद्य प्रबंधन का एक उद्देश्य खदानों का निर्यात नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, खदानों का निर्यात। नेक्स्ट है, भारत माला परियोजना से भारत निम्न में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र संबंधित है? तो भारत माला परियोजना से संबंधित इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, खाली स्थान पौधे में जल संवहनी ऊतक है। तो इसमें दारू यानी कि जाइलम पौधे में जल संवहनी ऊतक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जाइलम या पौधे के पौधे के जड़ से जल और खनिज लवण पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी संरक्षी बल की विशेषता है? तो इसमें संरक्षी बल की विशेषता इसके द्वारा किया गया कार्य पूरी तरह से पुनः प्राप्त करने योग्य होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य पथ पर निर्भर नहीं करता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, मकड़ी के जाले खाली स्थान के बने होते हैं जो प्रोटीन से बने प्राकृतिक फाइबर है। तो मकड़ी के जाले या स्पाइडर सिल्क यानी कि रेशा के बने होते हैं जो प्रोटीन से बने प्राकृतिक फाइबर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और इसी रेशा से ब्लू बुलेट प्रूफ जैकेट भी बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है, परमाणुकता के संदर्भ में आर्गन निम्न होता है। तो आर्गन यह एक अक्रिय गैस है जो एक परमाणुक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक परमाणु। और बात करें अक्रिय गैसों की तो सारे अक्रिय गैस एक परमाणुक ही होते हैं, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। नेक्स्ट है, ओलोंग खाली स्थान का एक प्रकार है। तो ओलोंग यह चीन का प्रारंभ प्रारंभिक चाय है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चाय है।
नेक्स्ट है, फैराडे स्थिरांक निर्भर करता है। तो फैराडे स्थिरांक यह सार्वभौमिक स्थिरांक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सार्वभौमिक स्थिरांक है। नेक्स्ट है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन सा नहीं बदलता है? तो जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो प्रकाश की आवृत्ति नहीं बदलती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आवृत्ति। लेकिन प्रकाश का वेग और तरंगदैर्ध्य बदल जाता है। नेक्स्ट है, विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है। तो विद्युत चुंबकीय तरंगों का योग या प्रकाश का वेग तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, पहला आदमी जिसने चांद पर अपना पैर रखा था वह है। तो पहला आदमी नील आर्मस्ट्रांग है जो चांद पर अपना पैर रखा था और इन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को चांद पर अपना पैर रखा था। नेक्स्ट है, प्लूटोनियम न्यूक्लाइड के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या होती है। तो यहाँ प्लूटोनियम में परमाणु संख्या चौरानवे है और परमाणु द्रव्यमान संख्या दो सौ बयालीस है। तो न्यूट्रॉन निकालने के लिए परमाणु द्रव्यमान में से परमाणु संख्या घटा देंगे तो यह हमको मिल जाएगा एक सौ अड़तालीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक सौ अड़तालीस। नेक्स्ट है, सबसे ज़्यादा श्यानता होती है। तो सबसे ज़्यादा श्यानता यह शहद की होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें श्यानता की तो जो द्रव जितने अधिक गाढ़े होते हैं वे उसकी श्यानता उतना ही अधिक होती है। नेक्स्ट है, इसरो संक्षिप्त रूप है। तो बात करें इसरो की तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और इसरो का स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था और वर्तमान में इसके दसवें अध्यक्ष एस सोमनाथ है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, दृष्टि की खराबी निकट दृष्टि को किस नाम से जाना जाता है? तो निकट दृष्टि दोष को मायोपिया के नाम से जाना जाता है और दीर्घ दृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया के नाम से जाना जाता है। और निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है और इसका निदान अवतल लेंस द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, एक वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर मापने पर 100 न्यूटन आता है, इसका भार चंद्रमा की सतह पर मापने पर कितना होगा? तो किसी वस्तु का भार चंद्रमा के भार का एक बाटा छः भाग होता है, तो चंद्रमा पर इसका भार हो जाएगा 100 का एक बटा छः यानी कि सोलह दशमलव सात न्यूटन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सोलह दशमलव सात न्यूटन। नेक्स्ट है, एलईडी के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है?
तो एलईडी प्रकाश स्रोत ऊर्जा की कम खपत करते हैं, यह सही है। एलईडी प्रकाश बच्चों से अधिक अवधि तक कार्य करते हैं, यह भी कथन सही है। एलईडी में पारा प्रयुक्त होता है जो मनुष्य के लिए हानिकारक है, यह कथन गलत है। एलईडी में पारा प्रयुक्त नहीं होता है। एलईडी में सेमीकंडक्टर का प्रयोग होता है और एलईडी का ट्रैफिक सिग्नलों लाइटों में प्रयोग किया जाता है, यह भी कथन सही है। पारा का प्रयोग ट्यूबलाइट यानी कि मरकरी और सीएफएल बल्ब में होता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, सौर भट्टी में प्रयुक्त होता है। तो सौर भट्टी में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अवतल दर्पण। नेक्स्ट है, सौर मंडल का सबसे चमकदार ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का सबसे चमकदार ग्रह शुक्र ग्रह है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है और इसे सांझ का तारा या भोर का तारा भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, अति सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए प्रयोग किया जाने वाला प्रकाशित उपकरण है। तो माइक्रोस्कोप यह अति सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए प्रयोग किए जाने वाला प्रकाशिक उपकरण है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, माइक्रोस्कोप। और माइक्रोस्कोप की खोज 1600 ईस्वी में नीदरलैंड के वैज्ञानिक जैसरियट जेनसेन ने किया था। नेक्स्ट है, भारत द्वारा हाल ही में प्रक्षेपित किए गए अंतरिक्ष यान चंद्रयान टू के एक भाग लैंडर का नाम है। तो लैंडर का नाम इसमें विक्रम था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विक्रम। और रोवर का नाम प्रज्ञान था। और चंद्रयान टू इसे 22 जुलाई 2019 ईस्वी को प्रक्षेपित किया गया था। नेक्स्ट है, अल्ट्रासोनिक तरंगे होती है। तो अल्ट्रासोनिक तरंगे यह 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा आवृत्ति की तरंगे होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, रसायन विज्ञान के अनुसार निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? तो लोहे में जंग लगना यह रासायनिक परिवर्तन है। पानी का उबलना यह भौतिक परिवर्तन है। लकड़ी का जलना रासायनिक परिवर्तन है। तांबे के बर्तनों पर हरे रंग का स्तर बनना यह भी रासायनिक परिवर्तन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बात करें भौतिक परिवर्तन की, तो ऐसे परिवर्तन जिसमें पदार्थ का केवल अवस्था में परिवर्तन होता है, उसके रासायनिक गुण में कोई परिवर्तन नहीं होता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट है, नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय विखंडन से विद्युत उत्पन्न करने के लिए साधारणतः प्रयोग किया जाने वाला तत्व है। तो यह तत्व यूरेनियम है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यूरेनियम। और यूरेनियम तत्व की खोज सत्रह सौ नवासी ईस्वी में कालप्रोट द्वारा पीच ब्लेड नामक अयस्क से किया था। नेक्स्ट है, ट्यूबलाइटों तथा परखनलियों में प्रयोग किया जाने वाला ग्लास किससे बनता है?
तो ट्यूबलाइटों में तथा परखनलियों में प्रयोग किए जाने वाला ग्लास यह सोडा कांच से बनता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोडा कांच। नेक्स्ट है, निम्न में से किस धातु की विद्युत चालकता सबसे अधिक है? तो इसमें से रजत यानी कि चांदी की विद्युत चालकता सबसे अधिक होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है और आज का लास्ट प्रश्न है, पृथ्वी के वातावरण में सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। तो पृथ्वी के वातावरण में सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली गैस नाइट्रोजन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और नाइट्रोजन पृथ्वी के वायुमंडल में अठहत्तर प्रतिशत पाया जाता है। वहीं ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत पाया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड या जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और इस सेशन को अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।